नमस्कार दोस्तों, आपका मेरे YouTube channel bhakti gyan tyohar में स्वागत है। आज मैं आपको जितिया व्रत की कहानी सुनाने जा रही हूँ। अगर आपको ये कहानी पसंद आए तो कमेंट बॉक्स में जीमूत वाहन भगवान की जय अवश्य लिखिए। साथ ही अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक जरूर कीजिए, जिससे हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। संतान की खुशहाली, अच्छे स्वास्थ्य, उन्नति और वंश वृद्धि के लिए जितिया व्रत बहुत महत्वपूर्ण माना गया है। इसे जीवित पुत्र का व्रत के नाम से भी जाना जाता है। जीवित पुत्र का व्रत हर साल अश्विन मास के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि के दिन रखा जाता है। जीवित पुत्र का व्रत में माताएं अपनी संतानों की सुरक्षा और स्वास्थ्य के लिए पूरे दिन और पूरी रात तक निर्जला उपवास करती हैं। इस साल जितिया व्रत 6 अक्टूबर दिन शुक्रवार को रखा जाएगा। यह उपवास मुख्य रूप से भारत के बिहार, झारखंड तथा उत्तर प्रदेश में मनाया जाता है। जितिया व्रत बहुत कठिन व्रत माना जाता है। इसमें व्रती को 24 घंटे का निर्जला व्रत करना होता है। जितिया पर्व 3 दिनों तक चलता है। इस पर्व की शुरुआत सप्तमी तिथि पर नहाय खाए परंपरा से होती है। इसमें स्त्रियां पवित्र नदी में स्नान के बाद पूजा का सात्विक भोग बनाती हैं। दूसरे दिन अष्टमी को निर्जला व्रत रखा जाता है। नवमी तिथि पर इसका पारण किया जाता है। इस बार नहाय खाए 5 अक्टूबर को है, जितिया व्रत 6 अक्टूबर को है और व्रत का पारण 7 अक्टूबर को है। आइए अब सुनते हैं जितिया व्रत की ये कहानी। किसी गांव में दो बहनें रहती थीं। एक का नाम सुखिया और दूसरी का नाम dukhiya था। दोनों के नाम की तरह ही इन दोनों का भाग्य भी ऐसा ही था। सुखिया अमीर थी और हमेशा सुखी रहा करती थी और dukhiya नाम के मुताबिक गरीब थी और बहुत दुखी रहती थी। पर दोनों बहनें एक ही गांव में रहती थीं। सुखिया के घर ही dukhiya काम किया करती थी, साफ सफाई करती, खाना बनाया करती थी और जो खाना बच जाया करता था वही खाना सुखिया dukhiya को दे दिया करती थी। इसी तरह से dukhiya का घर चलता था। समय बीतता गया। दोनों बहनें के दो दो पुत्र थे, यानी कि सुखिया को दो पुत्र और dukhiya को दो पुत्र थे। जब जितिया का व्रत आया तो हमेशा की तरह दोनों बहनों ने जितिया का व्रत रखा। dukhiya सुखिया के घर में काम किया करती। व्रत के दिन dukhiya ने सुखिया के घर जो चावल फटका, उससे जो खुर्दी निकली उसे अपने पास रख लिया और साफ चावल सुखिया को दे दिया। फिर उसने साग को चुना तो पत्तियों को डंठल से अलग किया। यहाँ भी बढ़िया वाला साग सुखिया के लिए रख दिया और जो बची हुई डंटल थी उसे अपने लिए रख लिया। और अब दुखिया ने सुखिया के घर खाना बनाकर अपने घर चावल की खुर्दी और साग की डंटल को लेकर आकर उसी चावल की खुर्दी और साग की डंटल से खाना बनाकर बच्चों को खिलाया और खुद भी खाया। इसके बाद दुखिया सोने के लिए चली गई। आधी रात में एक बूढ़ी औरत उसके घर पर दरवाज़ा खटखटाती है। तो दुखिया ने पूछा, आप कौन हैं? तब उस बूढ़ी औरत ने कहा, बेटा, हम हैं। दुखिया ने उठकर दरवाज़ा खोला और कहा, माँ जी, आपको क्या चाहिए? आप इतनी रात में यहाँ किस लिए आई हैं? तब उस बूढ़ी माँ ने कहा, बेटी, मुझे बहुत भूख लगी है, कुछ खाने को दे दो। दुखिया उस बूढ़ी औरत को घर के अंदर ले आती है और कहती है, हम लोग बहुत ही गरीब हैं। आज मैंने खुर्दी का चावल और साग की डंठल को बनाया है, क्या आप उसे खाएँगी? तो बूढ़ी माँ ने कहा, हाँ, क्यों नहीं खाऊँगी, मुझे बहुत भूख लगी है, मैं वही खा लूँगी। दुखिया अंदर जाकर खुर्दी का चावल और साग का डंठल लाकर उस बूढ़ी औरत को खाने को देती है। बूढ़ी औरत खाना खाने के बाद कहती है कि मुझे अच्छे से कुछ दिखाई नहीं देता, ऐसे में इतनी रात के अंधेरे में मैं अपने घर कैसे जाऊँगी? तो दुखिया ने कहा, कोई बात नहीं माँ जी, आप यहीं पर सो जाओ, सुबह होने पर अपने घर चली जाना। तब बूढ़ी औरत रात में दुखिया के घर में ही सो जाती है। बूढ़ी औरत थोड़ी देर के बाद उठकर बोलती है, बेटी, मुझे दीर्घ शंका लगी है, कहाँ करूँ? इस पर दुखिया कहती है कि मेरे घर में शौचालय नहीं है, इसलिए आप उधर कोने में कर लो। तो वो बूढ़ी औरत पूछती है, बेटी, भड़बड़ करूँ या छर-छर? चूँकि दुखिया नींद में थी तो उसने नींद में ही कहा, माँ जी, भड़बड़ कर दो, मैं सुबह साफ कर दूँगी। इसकी थोड़ी देर बाद बूढ़ी औरत कहती है, बेटी, मैं अपने हाथ कहाँ साफ करूँ? इस पर दुखिया कहती है, आप मेरे सर पर अपने हाथ को साफ कर लीजिए। सुबह होने पर दुखिया जब उठती है तो उसे यह सब सपने के जैसा लगता है और सोचती है कि सोते समय मुझे कोई सपना आया होगा। इतना ही नहीं, यही सोचकर वह नदी में नहाने के लिए चली जाती है और वह जब नदी में बाल धोकर नहाती है तो उसके बालों से होता हुआ जो पानी बहता है वह सोने का पानी होता है। आसपास की सारी महिलाएँ यह देखकर आश्चर्यचकित हो जाती हैं और दुखिया से कहती हैं, क्या बात है कि तुम्हारे बालों से तो सोने का पानी गिर रहा है।
उन सभी की बातें सुनने पर उसे रात की सारी बात याद आ जाती है और वह दौड़कर अपने घर की ओर भागती है। यह सोचकर कि उसका घर बूढ़ी औरत की दीर्घ शंका से गंदा हुआ है, पहले उसको साफ करना होगा। लेकिन जब वह अपने घर जाती है तो देखती है कि घर के हर कोने में ढेर सारा सोना बिखरा पड़ा है। यह सब देखकर दुखिया बहुत खुश हो जाती है और सोचती है कि ये सब जीमूत वाहन बाबा की कृपा से हुआ है, जो मेरे घर बूढ़ी माँ का रूप लेकर आए थे और मुझे इतना सारा आशीर्वाद दिया। अब दुखिया भी अमीर हो गई और सुखिया के घर जाकर काम करना बंद कर दिया। दुखिया अपना व्रत पूरा करने के बाद अपने पुत्र से कहती है, जाओ मौसी के घर से तराजू लेकर आओ, मुझे ये सोना नापना है कि यह कितना है। बच्चा खुशी खुशी सुखिया मौसी के घर जाकर तराजू मांगता है। इस पर सुखिया पूछती है, तराजू पर क्या नापना है? बच्चा भोला होने के कारण बता देता है, मेरे घर में बहुत सोना है, माँ को उसे ही नापना है। सुखिया बच्चे को बोलती है, खाने को तुम्हारे पास कुछ भी नहीं है और सोना नापोगे, मुझसे झूठ बोलते हो। तब बच्चा कहता है कि मैं झूठ नहीं बोल रहा हूँ। तब सुखिया सोचती है, तराजू मांगा है तो कुछ तो जरूर नापेगी, इसलिए वह तराजू के पीछे गोंद लगा देती है कि जो भी नपेगा वह इसमें चिपक जाएगा। दुखिया ने तराजू पर सोना नापा तो कुछ सोने का टुकड़ा उस गोंद में चिपक गया और जब बच्चा तराजू लौटाने आता है तो सुखिया तराजू को उलट पलट कर देखती है तो उसे तराजू के पीछे गोंद की जगह सोना लगा हुआ था। ये देखकर सुखिया सोचने लगती है कि दुखिया के घर में कहीं से सोना आया है, इसलिए वह कई दिनों से काम पर नहीं आ रही। सुखिया दुखिया के घर जाकर देखती है कि वहां बहुत सारा सोना है और जब दुखिया के पास जाकर पूछती है कि तुम्हारे पास इतना सोना कहाँ से आया जिसे नापने के लिए तुमने तराजू मंगवाया था। दुखिया सच्ची और भोली थी, इसलिए वह उस रात वाली सारी कहानी अपनी बहन सुखिया को बता देती है। लेकिन सुखिया मन की लालची थी और उससे ईर्ष्या होने लगी कि दुखिया के पास हमसे ज्यादा धन आ गया, अब तो अगले जीतिया में मैं भी खुर्दी का चावल और साग के डंठल ही बनाऊंगी। फिर अगले साल जितिया का व्रत आया और दोनों बहनों ने जितिया का व्रत रखा। सुखिया के पास सब तरह का सुख और धन भी था। वह जितिया के दिन चावल फटकती है और साफ साफ चावल फेंक देती है और खुर्दी अपने पास रख लेती है और वैसे ही साग को तोड़कर फेंक दिया और डंठल अपने पास रख लिए और वही बनाए। पूजा पाठ और खा पीकर सुखिया सोने चली गई।
आधी रात को सुखिया के घर में भी एक बूढ़ी औरत आई। सुखिया तो उसका इंतजार कर ही रही थी। उसने तुरंत दरवाजा खोलकर उस बूढ़ी औरत को अपने घर के अंदर ले ले गई। बूढ़ी औरत ने कहा, मुझे तो बहुत भूख लगी है, कुछ खाने को दे दो। इस पर सुखिया कहती है, मैंने खुर्दी का चावल और डंठल का साग बनाया है। तो वो बूढ़ी माँ कहती है, कोई बात नहीं, वही खाना मैं खा लूंगी। तो सुखिया ने वही खाना परोस कर खाने को दिया। थोड़ी देर बाद उस बूढ़ी औरत ने बोला, मैं घर नहीं जा सकती क्योंकि रात में मुझे दिखाई नहीं देता। तो सुखिया ने कहा, कोई बात नहीं, आप यहीं सो जाओ। बूढ़ी औरत थोड़ी देर बाद फिर कहती है कि मुझे दीर्घ शंका लगी है, कहाँ करूं? तो सुखिया ने कहा, वहीं कोने में कर लो। इसकी थोड़ी देर बाद बूढ़ी माँ ने फिर कहा कि भड़बड़ करूं या फिर छरछर। यहाँ सुखिया को याद नहीं आता कि dukhiya ने क्या बताया था। तो सुखिया ने कहा, छरछर कर दीजिए। बूढ़ी माँ ने फिर से कहा, बेटी मैं अपने हाथ कहाँ साफ करूं? इस पर सुखिया ने कहा, मेरे सर में हाथ साफ कर लीजिए। तब उन बूढ़ी माँ ने सुखिया के सर पर अपने हाथ साफ कर लिए। जब सुबह सुखिया उठती है तो उसका पूरा घर गंदगी से फैला हुआ था। इसके अलावा उसके बाल में भी गंदगी लगी हुई थी। यह सब देखकर सुखिया बहुत दुखी हो जाती है और उसे अपनी बहन पर बहुत गुस्सा आता है। सुखिया गुस्सा होकर अपनी बहन dukhiya को बुलाती है और कहती है, तुमने मुझे झूठ कहा और मेरा पूरा घर गंदा करवा दिया। इस पर dukhiya कहती है कि तुमने क्या कहा था, भड़बड़ या छरछर? तो सुखिया ने कहा कि उसने छरछर बोला था। ये सुनकर dukhiya बोली, तुमने यहीं पर गलती कर दी, तुम्हारे पास तो सब कुछ था, किसी भी चीज की कमी नहीं थी, फिर भी तुमने लालच किया। तुम्हारे घर स्वयं जीमूत वाहन भगवान भेष बदल कर आए, किंतु फिर भी तुमने उन्हें अच्छा खाना नहीं परोसा। मेरे पास तो कुछ भी नहीं था, इसलिए मैंने उन्हें खुर्दी का चावल और साग का डंठल खाने में परोसा था। इसलिए तुमने अपने घर आए भगवान का अपमान किया। सब कुछ होने के बावजूद तुमने उन्हें साग और भात खिलाया। तुम्हारे पास सब कुछ होने पर भी तुमको लालच नहीं करना चाहिए था, इसलिए तुम्हारे साथ बुरा हुआ। अब सुखिया को बहुत ही पश्चाताप हुआ और वो जीमूत वाहन भगवान से माफी मांगने लगी। जय हो भगवान जीमूत वाहन की। आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए। साथ ही मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। धन्यवाद दोस्तों।